मैं एक मिशन पे गया था स्पेस के, लेकिन वापस आते वक्त मेरा स्पेस क्राफ्ट क्रैश हो गया। और सही बताऊं, यहाँ पर ऐसा मुझे लग नहीं रहा था कि यहाँ पर कुछ होगा भी। तभी यहाँ पर मैंने बाहर निकला और देखा कि पूरा का पूरा रेगिस्तान है चारों तरफ, और एक तरफ मेरा जहाज और मैं। मुझे दूर दूर तक कुछ भी नहीं दिख रहा था। सबसे पहले तो मैं अपनी स्पेस क्राफ्ट के पीछे गया भाई, देखने के लिए कि उसमें चल क्या रहा है। तो भाई उसका एक इंजन तो खराब होया रखा था, इंजन क्या उसका प्रोपेलर खराब हो गया था और वो इतनी ज्यादा दूर पड़ा था। वहां पर जाके देखा तो एक मेरे को खजाना भी मिला भाई। साथ ही मेरे पास थोड़ा बहुत खाना भी बचा हुआ था जो कि लास्ट टाइम स्पेस में खत्म होने ही वाला था। और इस बुक में खोला तो इसमें कचरा निकला भाई, मतलब कि बुक में कुछ था ही नहीं। और दूर जाके चेक किया मैंने फिर से, मेरा एक, मेरे जहाज का एक हिस्सा इधर पड़ा हुआ था भाई। मुझे लगता नहीं था कि मेरा जहाज अब ठीक भी हो पाएगा। पर अंदर आते ही सबसे पहले मैंने चेक करना शुरू कर दिया कि मेरे पास है क्या, इसलिए फिर मैं पीछे भी गया और पीछे यहाँ पर देखा तो मेरे कुछ पाइप लीक हो रखे थे भाई। लेकिन साइड में एक चेस्ट भी था जिसमें बहुत सारा सामान भी रखा हुआ था, जो कि अच्छी बात है भाई क्योंकि मेरे काम आने वाला था। लेकिन मेरे को एक सैपलिंग मिली थी और इस जगह पर सैपलिंग उगाना भाई कोई मतलब ही नहीं था, मतलब यहाँ पर सैपलिंग कौन उगाएगा। लेकिन फिर मेरे को पता चला मेरे पास एक क्वेस्ट बुक है, जहाँ पर मैंने इसको खोला तो मेरे को एक डर्ट अपने आप ही मिल गई और फटाफट मैंने डर्ट पे पौधा लगाया, मतलब सैपलिंग लगाई, उसको बड़ा किया और तोड़ना शुरू कर दिया। और मेरे को एक चेस्ट भी मिला जिसमें से भाई कचरा ही मिलता है। पता है भाई कचरा किस्मत है, वही मिलेगा मेरे को। अब पानी और खाने का मुझे देखना था क्योंकि मेरे पास 3 बोतलें ही पानी था और थोड़ा सा खाना था, पर फिर भी मैं पत्तियाँ तोड़े जा रहा था, पत्तियों में से मेरे को सेब वगैरह मिले जा रही थी। इसलिए मैंने यही काम किया कि मैंने थोड़े बहुत टूल बनाए ताकि मैं अपने पेड़ और तोड़ सकूं और मेरे को सेब मिल सके खाने के लिए। मुझे सच में समझ में नहीं आ रहा था कि मैं यहाँ पर करूँ क्या, फिर भी मैं अपनी लकड़ियाँ काट रहा था। लेकिन फिर दिमाग में आया कि क्यों ना अपना जहाज को थोड़ा साफ कर लिया जाए, क्योंकि अगर जहाज साफ रहेगा तो शायद ये उड़ भी जाए, मतलब कि ठीक होने के बाद। वैसे सही बताऊँ ये बहुत ज़्यादा भारी काम था जिसकी वजह से मेरे को प्यास भी लगाई, पर फिर भी मैं रुका नहीं, अपने जहाज को साफ करना शुरू कर दिया। पर मेरे टूल खत्म हो गए। अब मैंने लकड़ियों को इकट्ठा करना शुरू कर दिया। वैसे लकड़ियाँ थी पर फिर भी इकट्ठा करना शुरू कर दिया। और मौसम भी इतना खराब होने वाला था भाई, मुझे ऐसा लग रहा था कि मौसम बहुत जल्दी खराब होगा। लेकिन जैसे ही रात हुई मुझे थोड़ा सा अजीब लगना शुरू हो गया यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर कुछ था ही नहीं। पर फिर पता चला कि यहाँ के zombie थोड़े से अजीब है। मैंने जैसे ही किसी एक zombie को मारा तो सारे के सारे zombie मेरी तरफ आने शुरू हो गए भाई। इस चीज से पता चल रहा था कि जहाँ पर मैं क्रैश हुआ हूँ ये जगह बहुत ज्यादा खतरनाक है। तो बस मैं यही काम करता था कि ज़ोंबियों को मारता था, लेकिन मेरी तलवारें इतनी जल्दी खत्म होया करती थी, मुझे दोबारा बनानी पड़ती थी। और मैं सही बताऊं जहाज भी साफ नहीं कर पाया इनके चक्करों में। मेरे पास पानी और खाना भी खत्म होने वाला था और थोड़ी सी लूट बची हुई थी जो वो zombie छोड़ के गए थे। मैंने फटाफट रोटन फ्लैश को लिया और उनको टांगना शुरू कर दिया रैक पे ताकि ये सूख के मेरे लिए खाना बन जाए। लेकिन खाने का तो जुगाड़ हो गया पर पानी का मेरे पास जुगाड़ नहीं था, मेरे पास पानी था ही नहीं। इसलिए मैं अपने जहाज के पीछे गया और वहां पर थोड़ा सा पानी लीक हो रहा था, तो वही पानी मैंने लिया और बस वही मैंने अपने पास रखे रखा और थोड़ा बहुत खाना खाता रहा जितना भी हो सके, क्योंकि बहुत ज़्यादा कमज़ोर था भाई। अब मुझे पानी का जुगाड़ करना था। वैसे एक बोतल थी पानी की, पर फिर भी पानी का जुगाड़ चाहिए था मुझे, तो इसलिए मैंने सोचा कि आसपास थोड़ा कुछ ढूंढ लिया जाए। आसपास बस कैक्टस से, पर सही बताऊँ ये जो मेरी कैक्टस होने वाली थी ये पूरी लाइफ सेवर थी मेरी, मतलब कि हर चीज़ में बचाने वाली थी कैक्टस। इसलिए मैंने अपने लिए दो बक्से बनाए और चेक करने के लिए कि इन कैक्टस से हो क्या सकता है। तो एक से पता चला कि इस एक से तो डर्ट बनती है और दूसरे से पानी बनता है। लेकिन फिर भी मुझे भूख लग रही थी बहुत ज़्यादा। अभी रोटन फ्लैश तो खा नहीं सकता, लेकिन मेरा जेली सैंडविच बचा हुआ था, इसलिए मैंने इसी को खा के ख़त्म किया। थोड़ी सी राहत तो मिली थी, पर फिर भी मेरे पास खाना वगैरह कुछ नहीं था। लेकिन पानी मेरे पास आ गया था, ये अच्छी चीज़ थी। और सबसे बुरी चीज़ यहाँ के zombie पूरी रात भर ऐसे घूमते रहते, मेरे को ढूंढते रहते हैं हर जगह। लेकिन मैंने इस बार zombie पे ध्यान ही नहीं दिया। मैं सोचा कि डर्ट है तो डर्ट को थोड़ा छान लिया जाए, इसलिए मैंने डर्ट को छानना शुरू कर दिया। शायद से इससे मेरे को कुछ मिल जाए, लेकिन इससे मेरे को मिले थे कुछ कोबल स्टोन के छोटे छोटे टुकड़े मिले थे, इसलिए मैंने और डर्ट बनाना शुरू कर दिया। और मेरी ये कचरा चीज़ भाई ये पकने के लिए तैयार ही नहीं है। अब इन पे इतना ध्यान दे नहीं सकते और बाहर में निकल नहीं सकता, इसलिए अपनी जो स्टिक्स है वो यहीं पे निकालनी शुरू कर दी। जो मेरे को कचरा मिला था उसी कचरे से जितनी हो सके सारी की सारी निकाल ली मैंने एक ही बार में। और अगले दिन सुबह वापस से सफाई करना शुरू, जो कि ये zombie फैलाते हैं भाई फालतू। और कैक्टस की भी खेती करनी शुरू कर दी, क्योंकि कैक्टस से पानी और डर्ट मेरे को मिल रही थी, डर्ट से मेरे को सामान भी मिल रहा था। फिर बस अगले दिन वही पेड़ पाड़ काटा मैंने और ओक लीफ से कीड़े और एप्पल वगैरह ढूंढने की कोशिश करी, जो कि मिल भी रहे थे और नहीं भी मिल रहे थे कभी कभी तो। लेकिन सबसे बड़ी मेरी जो दुश्मन थी इस गेम में वो थी गर्मी। गर्मी बहुत ज़्यादा लग रही थी और मेरे पास पानी था भी नहीं, थोड़ा बहुत पानी बचा हुआ था। सोच रहा था इसके अंदर कैसे जाऊँ, तो सोचा कि इसको तोड़ के देख लेते। तोड़ा तो भाई कुछ भी नहीं मिला, वो पानी भी चला गया मेरे पास। और पता है कि कभी ना कभी पानी का जुगाड़ कर ही लेंगे, लेकिन भाई रात भी होनी शुरू हो गई, इसलिए जो मेरे पास कीड़े थे उनको पेड़ पे लगा के मैंने थोड़ी बहुत स्ट्रिंग ले ली, क्योंकि स्ट्रिंग से भी बहुत फ़ायदा होने वाला था। अपनी जो ये मैश है ये काम करने वाली थी। अभी मैंने सैंड को छानना शुरू कर दिया। सैंड से मेरे को चीज़ें मिल रही थी, जैसे आयरन वगैरह ये चीज़ें मिल रही थी, तो सोचा कि इस पर थोड़ा एक्सपेरिमेंट किया जाए। मैंने इस सैंड को डस्ट में बनाया और फिर से इसको छानना शुरू किया, मतलब कि डर्ट को, क्योंकि मेरे को एक फर्नेस चाहिए था। जैसे ही दिन निकलता है इनको मारना होता था मुझे, और उसके बाद खाना चाहिए था मुझे, पानी चाहिए था, सारी चीज़ें मुझे चाहिए थी सुबह के सुबह। और मेरी सबसे बड़ी दुश्मन गर्मी, जब भी मैं बाहर जाता ये गर्मी मेरा पीछा नहीं छोड़ती, और रात को ये zombie हमेशा मेरे पीछे पड़े रहते थे। यहाँ रुकना बहुत खतरनाक था, लेकिन कैसे ना कैसे करके मैंने अपना एक फर्नेस के लिए जुगाड़ कर लिया छान छान के, और मेरे को एक फर्नेस मिल ही गया था। अब इसमें मैं खाना भी पकाने वाला था, साथ में आयरन वगैरह भी बनाने वाला था, पर मुझे आयरन नहीं बनाना था, मुझे एक बकेट बनानी थी, जो कि क्ले की बकेट बनानी थी। और उसके बाद अपनी क्ले की बकेट भी तैयार हो गई, क्योंकि मेरे को गर्मी लग रही थी भाई, इसलिए मैंने अपना ही घर तोड़ ताड़ के एक छोटा सा खेत और पानी भर लिया, ताकि जब भी मेरे को गर्मी लगे मैं पानी के अंदर घुस जाऊँ। और वही हुआ, जब मेरे को गर्मी लगी मेरे को पानी के अंदर जाना ही पड़ा भाई। अगले दिन मैंने अपने एरिया को एक्सप्लोर करना शुरू कर दिया, मतलब मेरे को थोड़ी सी कैक्टस चाहिए थी, उसके लिए जाना पड़ा।
और सामने मेरे को एक DESERT टेंपल भी मिला, जिसके पास जब भी मैं जाने की सोचता मेरे को गर्मी लग जाती। भाई मैं क्या करूं, मुझे पानी के अंदर बैठना पड़ जाता था गर्मी की वजह से। अब सोचा थोड़ा खेत को बड़ा कर लेना चाहिए, इसलिए मैंने डर्ट वगैरह बनानी शुरू कर दी, क्योंकि मेरे पास फर्नेस तो आ ही चुका था। अब डर्ट का ये काम था कि मैं खेत बनाऊंगा और अपने पेड़ वगैरह उगाऊंगा। और जैसे ही DESERT टेंपल के पास जाने की सोची मैंने, शाम हो गई भाई, ये फिर से आ गए मेरे पास। कितने सारे आते हैं एक ही बार में, पूरा का पूरा झुंड आता है भाई इनका। ऊपर से एक विच जो कि शीशे में से आर पार देख रही थी, इसलिए मेरा कुछ नहीं कर सकती थी ये। पर अगली सुबह मैं कैसे ना कैसे करके वहां तक पहुंच गया था, लेकिन मेरी हेल्थ वगैरह सब कुछ बेकार। और वहां पर खजाने में मेरे को नई नई चीजें मिल गई थी भाई। वैसे तो मेरे पास हड्डियाँ बहुत जरूरी थी क्योंकि मेरे को बोन मिल चाहिए, पर उसके अलावा बहुत सारी नई नई चीज़ें भी मिल गई थी। अपने घर पे zombie फ्लैश अभी तक सूखा नहीं भाई, कब तक सूखेगा ये? मुझे भूख इतनी ज़्यादा लग रही थी कि मैं इस चीज़ को भी नहीं खा पा रहा था, इसलिए मैंने थोड़े पटेटो वगैरह और ब्रेड वगैरह बनाने शुरू कर दिए। और ब्रेड खा के भाई बहुत मज़ा आया। लेकिन ये आदमी भाई, इनको मैं भूल नहीं सकता, लेकिन इनका ज़्यादा खाना मैं खा नहीं सकता था, इसलिए मेरे को सुखाना भी पड़ता था, और ना सुखाऊँ तो फिर मेरे को इन्हीं से डर्ट भी बनानी पड़ती थी। अगली सुबह कैसे ना कैसे करके मैंने इनको निपटाया और बाहर जाके देखा तो तूफान आ रहा था। मैंने अपनी स्ट्रिंग वगैरह इकट्ठा करना शुरू कर दिया क्योंकि स्ट्रिंग से ही बहुत फ़ायदा होता है आगे, लेकिन ज़्यादा कुछ कर नहीं सकता क्योंकि गर्मी लगती है भाई, इसलिए घर में आके बैठना पड़ता है। फिर मेरे को पता चला कि जो मैंने ये लगा रखे रैक, ये ड्राइंग रैक नहीं आइटम रैक लगाई हुई है मैंने, तो इनको मैंने फटाफट हटाया भाई। मैंने दूसरी लगाई, ड्राइंग रैक लगाई और उस पर मैंने जाके सुखाया। अब मेरे को लग रहा था कि शायद मेरे को सूखा हुआ मिल जाएगा और मेरे को मिल भी गया था। साथ ही मेरे को एक हर्ट भी मिल गया था एक्स्ट्रा। फिर मैंने अपनी जर्की उतारी जो बहुत ज़्यादा मस्त लग रही थी दिखने में, और इनको खाया भाई। उसके बाद और लगाई मैंने, लेकिन गर्मी भाई बहुत परेशान करती थी। क्या करूँ मैं गर्मी का, बार बार मेरे को आके रहना पड़ता था। पर सही बताऊँ, जर्की खा के मेरा इतना मन नहीं बना, इसलिए मैंने थोड़ा नमक बनाया ताकि थोड़ा टेस्ट आए जर्की में, और नमक वगैरह डाल के थोड़ा सा मैंने और कुछ बनाया, zombie जर्की बनाई जो कि और ज़्यादा टेस्टी थी भाई, नमकीन थी कम से कम। उसके बाद लावा के लिए जुगाड़ किया और एक कोबल स्टोन कम पड़ा था वो भी पूरा किया, और थोड़ी ही देर में यहाँ से लावा मिलने वाला था, लेकिन वो तो तब मिलता जब ये चलता, इसलिए मैंने इसके नीचे एक टॉर्च लगा दी ताकि ये चल जाए, और ये चल गया भाई। बाकी कभी कभी ऐसे होता था कि बाहर का सामान उठाने के लिए मेरे को इनको मारना भी पड़ता था ताकि मैं बाहर का सामान उठाऊँ और सीधा निकल लूँ यहाँ से, पर ये निकलने देंगे तब ना भाई। ऊपर से गर्मी भाई बहुत परेशान करती है मुझे। लेकिन इस रात में बाहर गया ही नहीं क्योंकि मेरे को अपना काम करना था। मैंने अपना रेत वगैरह छानना शुरू कर दिया, लेकिन फिर भी मेरा मन करा भाई बाहर जाने का। बाहर गया तो ये आदमी भाई बहुत परेशान करने वाले, पर मेरे पास लावा भी आ गया था। और अगले दिन सुबह फिर से इनको मारना भाई, क्योंकि ये बहुत परेशान करते थे। फिर मैंने सोचा कि पानी का ऑटोमेटिक जुगाड़ करते हैं। मैंने एक सिंक बनाया जो कि ऑटोमेटिक पानी देता है, मतलब कि अनलिमिटेड पानी देता है।
और पर ये काम ही नहीं कर रहा था, पता नहीं क्या था, इसलिए मुझे अपने ही पानी में जाके बैठना पड़ गया। और कोई चारा ही नहीं है भाई, मेरे पास यही पानी है, उसके अलावा मैं कहीं से पानी ला ही नहीं सकता था। साथ ही मैं अपनी कुछ चीज़ें ऐसी बनाने की कोशिश कर रहा था जो कि मेरे काम आ जाए, जिससे मैंने एक सूट वगैरह बनाया, जैसा भी था ठीक था ये सूट। और इन दिनों मैंने अपना कोबल स्टोन जनरेटर वगैरह बहुत सारी चीज़ें बनाई लावा से, और ग्रेवल को छानना शुरू कर दिया। और ये मेरी एक ऐसी चीज़ थी जहाँ से मेरे को आयरन वगैरह मिलने वाला था, मतलब सारी चीज़ें मिलने वाली थी। पर ये गर्मी भाई, गर्मी से कैसे बचूं मैं? अब मैंने सोच लिया था कि गर्मी से कैसे भी छुटकारा पाना है मुझे। गर्मी के लिए मैंने फिर अपनी चीज़ों को बनाना शुरू कर दिया और मैंने एक चीज़ बनाई जो कि मैंने अपने डायमंड को थोड़ा तोड़ा मोड़ा और ये कोयल बनाई जो कि हीटर की तरह काम करता है। हीटर नहीं, ये कोयल है जो कि ठंडा करता है, ये एसी की तरह काम करता है। और सही में इससे मेरे को बहुत ज़्यादा आराम मिला था। कम से कम यहाँ तो आराम था, बाहर हो या ना हो, लेकिन यहाँ पे काफ़ी अच्छा आराम था भाई। लेकिन कभी-कभी काम नहीं कर रहा था, इसलिए मुझे लगा कि शायद से ये जो खुला हुआ एरिया है यही दिक्कत कर रहा है, इसलिए मैंने बंद किया और एक दो हीटर और लगाए ताकि यहाँ पर थोड़ी ठंड बनी रहे। फिर मैंने अपनी चीज़ों को ऑटोमेटिक करना शुरू किया। मैंने सोचा कि लावा को अब इकट्ठा करना शुरू कर देना चाहिए, तो लावा के लिए मैंने अपना कुछ जुगाड़ करने की कोशिश की कि कबल स्टोन लगा, जो कि काम नहीं किया। कुछ दिनों बाद मैंने बाहर आके देखा तो इतनी ज़्यादा भीड़ थी भाई। और अब मुझे यहाँ पर रहते रहते काफ़ी टाइम हो गया था, इसलिए मैंने नेदर में जाने का प्लान भी बना लिया था। चालू भी हो गया, मुझे लगता नहीं था कि यहाँ पर चालू हो जाएगा, पर वहाँ पर जाने से पहले थोड़े कीड़े खाए मैंने, जो कि पके हुए कीड़े थे भाई। अब थोड़ा खाना पानी खा के जब बिल्कुल फिट हुआ तो गया मैं सीधा नेदर में, और नेदर में देखा तो वहाँ पर कुछ था ही नहीं भाई। मुझे लग रहा है यहाँ से मैं सोल सैंड वगैरह लेके जाऊंगा, अपनी चीज़ें बनाऊंगा, पर ऐसा यहाँ पर कुछ, इसलिए भाई मैं तो वापस चला गया और सीधा अपने घर में गया। और रात को देख के तो इतना हड़बड़ा जाता हूँ भाई, मैं चल भी नहीं पाता कभी कभी। फिर अपने घर में मैंने काम करना शुरू कर दिया भाई, तोड़ा फोड़ी और अपना खाना वाना तैयार किया और सोचा कि थोड़ा एक्सप्लोर करते एरिया। और मुझे एक बाहर एक नई सी चीज़ मिली थी जिसमें सोचा कि एक बार जाके देख लेते हैं कि कुछ शायद से नया मिल जाए, पर वहाँ की आवाज़ थोड़ी सी खतरनाक थी भाई, इसलिए मैं तो सीधा गया भाई। वहाँ पर बहुत ज़्यादा खतरा था, इसलिए मैं निकल के आ गया था। निकल के कहीं और गया जहाँ पर मेरे को एक और टेम्पल मिला था, और उस टेम्पल के अंदर भी वही खजाना जो कि मेरे को ज़रूरत नहीं थी। लेकिन टेम्पल के पास एक और चीज़ थी जो कि थी एक सिटी। ये खोया हुआ शहर था जो कि यहाँ पर था भाई। मुझे लगता नहीं था ऐसे DESERT में ऐसी चीज़ें भी मिलेगी, पर जो भी थी ये चीज़ बहुत खास थी भाई, इसलिए मैं सीधा घर पे गया, क्योंकि वहाँ पर सर्वाइव करने के लिए मेरे को थोड़ी बहुत चीज़ें तो चाहिए। लेकिन भाई ये मेरे घर में कैसे पता नहीं क्यों आते हैं, ऊपर से मेरी फसलें भी ख़राब करते हैं, इसलिए भाई मैं फटाफट सोया, क्योंकि यहाँ पर जगना कोई काम का नहीं है। अब मेरे पास जो ऑटोमेटिक चीज़ बची थी वो थी अपनी गर्मी और सर्दी को थोड़ा कंट्रोल करना, जिसके लिए मैं नेदर में गया था भाई। और नेदर में मैं चला तो गया, पर भाई ब्लेज वगैरह बहुत परेशान करती है, कैसे ना कैसे करके मैं चला ही गया।
और अंदर कुछ मैंने ब्लेज वगैरह मारी, जितनी हो सके उतनी ब्लेज मारी और ख़जाना लूटा और ब्लेज मारी। और सबसे अच्छी चीज़ मेरे को यहाँ पर सोल सैंड वगैरह भी मिलनी शुरू हो गई थी। उसके बाद घर आया और ये कोयल बनाया, क्योंकि ये ठंडी और गर्म कोयल बना के मैं ये रेगुलेटर बना सकता हूँ टेम्परेचर वाले, इनसे टेम्परेचर कंट्रोल होता है। पर उससे पहले मैंने थोड़े ट्रांसफ़र पाइप बनाए ताकि मैं अपने ये लावा को अपना मतलब कि ऑटोमेटिक कर सकता हूँ। ये काम नहीं करा क्योंकि इसके लिए ट्रांसफ़र नोड वगैरह भी चाहिए होते हैं, पर फिर भी मेरे पास और भी चीज़ें थी करने के लिए। मैंने अपने चेस वगैरह को अपग्रेड करना शुरू कर दिया क्योंकि छोटे स्पेस से इतना ज़्यादा बड़ा चेस हो गया था मेरा। और फिर मैंने अपने कुछ जूते वगैरह बनाए जो कि स्लाइम वाले थे, और फिर सोचा कि क्यों ना अब मेरे पास मशीन आने वाली है तो अपने एरिया को बड़ा कर लिया जाए। तो एरिया को बड़ा करना शुरू कर दिया मैंने। जो ये लीकेज पाइप थी इन सारी पाइपों को हटाया, जो फालतू की तार थी इन तारों को हटाया, और एक कचरा लैपटॉप, इसकी मेरे को ज़रूरत नहीं थी, इन सभी चीज़ों को हटाया मैंने। और फटाफट से डर्ट वगैरह बनाना शुरू कर दिया। मतलब इतना स्पीड से काम करना शुरू कर दिया मैंने कि अपना फार्म वगैरह ये सारी चीज़ों की तैयारी मैंने कर दी थी। अब मेरे पास लकड़ियों की भी कोई कमी नहीं थी, तो फिर से मैंने अपने आप को अपग्रेड करना शुरू कर दिया और एक स्लाइंग सूट भी बनाया मैंने। पर काम करते करते मेरे को पता ही नहीं चला कि मेरे को ठंड लग रही है। मेरी एसी इतनी ज़्यादा चल रही थी कि मेरे को ठंड लगनी शुरू हो गई, वो भी ऐसे रेगिस्तान में। इसलिए फटाफट से इनको बंद किया और अपने हीटर चलाए मैंने, और तब जाके मेरे को शांति मिली। और फिर मैंने अपना इसको भी ऑटोमेटिक करने की कोशिश करी। मैंने इस पर ट्रांसफर नोड वगैरह लगा के इसको कैसे ना कैसे करके ऑटोमेटिक कर ही दिया था। अब मेरे पास अनलिमिटेड लावा आने वाला था, लेकिन ये काम करते करते मेरी हीटर भी बहुत ज़्यादा गर्मी करनी शुरू कर दी थी। मैंने अपने हीटरों को बंद किया और अपनी एसी को वापस चलाया भाई। इसी चीज़ से बचने के लिए तो मैं वो बना रहा था रेगुलेटर, एक बार बन जाए उसके बाद ही देखेंगे। वैसे मैंने अपना स्लिंग शॉट तो दिखाया ही नहीं, इतना काम में बिजी हो गया। तो स्लिंग शॉट मेरा ऐसे काम करता है, जैसे ही मैं नीचे मारता हूँ तो ये मेरे को बहुत ज़्यादा दूर फेंक देता है। उसे मैं बहुत ज़्यादा काम की चीज़ थी मेरे को दूर तक ले जाने के लिए और दूसरों से बचने के लिए भी। और रेगुलेटर बनाने के लिए मैंने रबड़ वगैरह के पेड़ लगाने शुरू कर दिए ताकि मेरे को रबड़ मिल सके। और अपने जो ट्री है इनको भी मैंने थोड़ा ऑटोमेटिक कर दिया ताकि लकड़ियाँ वगैरह सब ऑटोमेटिक मिल सके। अब मेरे पास लकड़ियाँ भी ऑटोमेटिक थी और लावा भी ऑटोमेटिक था, पर मेरा जो टेम्परेचर है वो ऑटोमेटिक नहीं था, पर उसको भी मैंने बनाने की कोशिश करी। फिर सोचा कि रेगुलेटर की जगह पोर्टेबल रेगुलेटर बना लेता हूँ, तो पोर्टेबल रेगुलेटर भी बनाया मैंने। पर एक चीज़ और, ये सारी चीज़ें बिजली से चलने वाली थी जो कि मेरे पास थी ही नहीं भाई। तो फिर सोचा कि बिजली से पहले अपना स्पेस क्राफ्ट को थोड़ा रिपेयर कर लेना चाहिए, और बिजली के लिए सीधा निकल लिया लोस्ट सिटी में, क्योंकि वहाँ पर मेरे को सिर्फ ये चीज़ चाहिए थी। इससे मैं ईंटें वगैरह बना सकता हूँ जो कि मैं बिजली का सामान बनाने वाला था इसी से। और जब मेरा काम हो गया तो सीधा निकल लिया इस सिटी से बाहर अपने घर की तरफ। अब वापस से मैं सफाई पे लग गया क्योंकि सफाई बहुत ज़रूरी है हमारी शिप की। और जब भी यहाँ पर आंधी वगैरह आती है तो रेत बहुत ज़्यादा जम जाती है, तो उस रेत को भी हटाना बहुत ज़रूरी होता है, नहीं तो एक टाइम ऐसा आएगा कि मेरी स्पेस पूरी ही दब जाएगी रेत में, इसलिए मैंने सारी की सारी रेत हटाई और जो मेरी साइड की जो पंखड़ी थी जहाज की वो भी मैंने ठीक करी। अब दिखने में बिल्कुल ठीक लग रहा था पहले जैसा, पर ये उड़ नहीं सकता था क्योंकि इसके जो इंजन है वो खराब हो चुके थे, मतलब जो प्रोपेलर है वो खराब हो चुके थे। तो इसलिए मैंने एक बड़ा सा बना दिया था यहाँ पर, और उसे बनाने के बाद भी ये काम ही नहीं कर रहा था। इसलिए मैंने सोचा कि जो मैं ये बनाने वाला हूँ स्मेल्ट्री वाला सिस्टम, इसको मैं पीछे ही बना दूँ क्योंकि ये किसी काम का है नहीं, इसलिए मैं यहीं पर बना दिया इसको। अब बस बिजली का जुगाड़ करना था, थोड़ा इमर्सिव इंजीनियरिंग का काम करना था, जो कि भाई वो काम नहीं हुआ, बिल्कुल फेल हुआ। मैंने एक और रेगुलेटर बनाया जो कि काम ही नहीं कर रहा था, पर काफ़ी टाइम बाद मैंने बिजली की खोज कर ही ली थी कैसे ना कैसे करके। मैं लावा से बिजली बना रहा था और एक चीज़ और बनाई थी चार्जिंग के लिए, जो कि मैं अपने पोर्टेबल को चार्ज करना शुरू कर दिया था। मेरे पास दो पोर्टेबल थे, एक पानी का था और एक ये वाला था मेरे पास। अभी टेम्परेचर मेरा कंट्रोल रहने वाला था जब तक इसमें बिजली रहने वाली थी, और पानी वाला जब तक उसमें पानी और बिजली रहेगा तब तक मेरे पास पानी रहने वाला था। पर फिर भी मैंने अपने पानी को ऑटोमेटिक करना शुरू कर दिया क्योंकि भाई पानी भी ऑटोमेटिक होना चाहिए। थोड़ा बहुत मैंने उसमें चेंजेस करे और ट्रांसफर नोड वगैरह लगा के इसको भी चालू कर दिया। इसमें ऐसे होता था कि मैं चेस्ट में लीव्स वगैरह डालता था तो वो अपने आप ही पानी में कन्वर्ट होकर पानी भरना शुरू कर दिया करती थी। इतना ऑटोमेटिक हो गया था ये, पर अभी भी ऑटोमेटिक नहीं था। इसलिए मैंने दिन का वेट किया और थोड़ा बाहर निकल के देखा कि बाहर क्या चल रहा है। पूरी रात भर और कोई काम नहीं था, मैं इनसे ही बचता था या तो मैं अपने घर के अंदर चला जाया करता था। बाहर जाने का ये फ़ायदा था कि वो वहाँ से डिस्पॉन हो जाया करते थे। उसके बाद दिन में मैंने अपना इसको ऑटोमेटिक करना शुरू कर दिया, जो मेरा पानी का सिस्टम है। मैंने यहाँ पर एक कैक्टस फार्म बनाना शुरू कर दिया और ये कैक्टस फार्म इस तरीके से काम करने वाला था कि कैक्टस अपने आप ही टूटेगी और वो सीधा वहीं पे जाएगी अंदर। जाने के बाद अपने आप ही कैक्टस से पानी भी बनेगा। तो ये बिल्कुल ऑटोमेटिक हो गया था एक तरीके से। मैं चाहूँ तो उसमें डर्ट का भी बना सकता था, पर ये मेरे लिए काफ़ी था। अभी मेरे पास लावा ऑटोमेटिक है, पानी ऑटोमेटिक है, साथ में मेरे पास टेम्परेचर वगैरह सब ऑटोमेटिक है। मेरे पास अब ज़्यादा कुछ करने को बचा नहीं था क्योंकि सब कुछ ऑटोमेटिक हो ही गया था। तो अपने स्पेस क्राफ्ट को मैंने ठीक करना शुरू कर दिया। ठीक नहीं, मैंने उसको प्रोटेक्ट करना शुरू कर दिया। मैंने कुछ स्टोन के कांटे लगाने शुरू कर दिए जो बहुत ज़्यादा प्रोटेक्शन देने वाला था मेरे को zombie वगैरह से। लेकिन एक छोटा सा ऑटोमेटिक काम रह गया था जो कि ओर्स का था, तो और के लिए भी मैंने ऑटोमेटिक काम कर दिया। एक कोबल स्टोन जनरेटर लगा के वो भी मैंने काम कर दिया। अब मेरे पास और भी अनलिमिटेड आने वाले थे, तो अब बस एक काम बचा था जो कि फैक्ट्री ब्लॉक से मैं करने वाला था। इस स्पेस क्राफ्ट को मैं लैब में बदलने वाला था, इसलिए मैंने थोड़े से ये ब्लॉक बनाए और सारी चीज़ें तोड़ना शुरू कर दी। इस खेत को भी हटा दिया क्योंकि मेरे को ये लैब बनानी थी। खेत वगैरह तो बाहर भी बना सकता हूँ। और नीचे का फर्श वगैरह सब कुछ चेंज किया, थोड़ा बहुत ऊपर से भी मैंने चेंज किया इसको, ताकि ये थोड़ा लग सके जहाज से अलग, क्योंकि मेरे को जहाज रखना ही नहीं था, मेरे को अब इसको लैब बनाना था। और फिर लग गया मैं इसको लैब बनाने में।
तो ये हमारा सौवां दिन है, मतलब आखिरी दिन, और हमारी लैब भी पूरी बनके तैयार हो गई। ये इतनी खास लैब हो गई थी कि इसमें चीज़ें ज़्यादातर ऑटोमेटिक ही थी। और इसमें मैंने अलग-अलग रूम भी बनाए हैं। जो पंखड़ी थी, पंखड़ी के यहाँ दोनों तरफ मैंने रूम बनाया अलग-अलग, और एक ऊपर भी एरिया बनाया था जिसमें मैं आगे बहुत सारी चीज़ें इसमें बना सकता हूँ, बहुत सारी मशीनें लगा सकता हूँ, या चाहूँ तो मैं स्टोरेज रूम वगैरह कुछ भी बना सकता हूँ। और बाहर से मैंने थोड़ा सा ऐसा बनाया है। जहाज़ तो था ही नहीं अभी ये, अभी मेरी लैब बन चुकी थी जो कि बिल्कुल सिक्योर थी और मेरे को हर चीज़ से बचाने वाली थी। इसमें कमरे वगैरह सब कुछ थे और सारी प्रोटेक्शन थी, साथ ही मेरे पास भी सब कुछ था, खाने पीने के लिए सब कुछ था और पानी वगैरह भी ऑटोमेटिक था, साथ ही टेम्परेचर भी कंट्रोल था मेरा। अब मैं यहाँ पर आराम से रह सकता था और आराम से जो चाहे मैं वो यहाँ पर कर सकता था। मुझे अब यहाँ पर किसी चीज़ का डर नहीं था। तो ऐसे मैंने पूरे अपने 100 दिन कंप्लीट कर लिए यहाँ पर, और अभी मैं अच्छे से जिंदा भी हूँ।